नमस्कार मित्रों, आपका आपके अपने चैनल पर स्वागत है। और आज मैं एक वीडियो ऐसे यूट्यूब स्क्रॉल कर रहा था, उसमें एक वीडियो आ गई मेरे सामने, हरी भूमि की थी वो, कि देवीलाल के राज में बंसीलाल, ऐसा बंसीलाल के राज में देवीलाल, ऐसा कुछ था, मुझे ठीक से याद नहीं है क्योंकि मैं उस चैनल को देखता नहीं हूँ, लेकिन एक आ गई तो मैंने देख लिया। तो उसमें दो बातें थी, उन दो बातों पर मैं इसलिए रोशनी डालता हूँ कि मैं उन दो बातों मैं एक तो पहली बात उसमें एक बात लिखी थी कि बंसीलाल बहुत शराबबंदी की प्रयास कर रहे थे लेकिन वो असफल हो गए। पहली बात ये मैं दो बात इसलिए बताता हूँ क्योंकि रिसर्च बड़ी मुश्किल होती है, सच्चाई को कहना बहुत मुश्किल होता है और ऐसे ही बातें करना बहुत आसान है, सच बोलना बहुत मुश्किल है। सच को ढूंढना, सच को खोजना, ये हमारे चाणक्य ने भी कहा है, वेदों में भी लिखा है, रामायण में भी लिखा है, महाभारत में भी लिखा है कि सत्य का मार्ग बड़ा कठिन है। और हमारे जितने भी मैं मैं हरियाणा में लगभग झज्जर, रोहतक, जींद, पानीपत, बहुत से एरिया में घुमा हूँ, बहुत से गुरुकुलों में गया हूँ, बहुत से डेरों में गया हूँ, बहुत से संतों से मिला हूँ, सबने मुझे कहा भाई सच्चाई का मार्ग है ना बड़ा कठिन है। और बहुत से बुजुर्गों से मिला हूँ, मतलब जो गांव के लोग हैं, अपना खेती बाड़ी करते हैं, भैंस गाय करते हैं, उनसे मैंने पूछा तो उन्होंने यही कहा भाई सच्चाई का मार्ग बाबा ये बहुत कठिन है, इस पर चलना बहुत कठिन है, कदम कदम पर दिक्कत आती है। तो मैं इसलिए बता रहा हूँ कि चैनल बनाना, यूट्यूब पे बोलना, ये सब बहुत आसान है, लेकिन सच बोलना बड़ा कठिन है। वो कैसे, मैं वो साबित करूँगा ऐसे। एक धर्मेंद्र कंवारी पत्रकार हरियाणा के जी, बहुत बढ़िया, उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा भाई आ, कि शराबबंदी फेल हो गई। पहली बात तो हरियाणा में बंसीलाल के राज में शराबबंदी फेल नहीं हुई, फेल की गई थी। पूछो क्यों, उसका सबूत मैं हूँ, जिंदा जागता सबूत हूँ। पहली बात, मुझे एक लड़की थी वहाँ पे, मोनिका जैन, मैं खुद फिरोजपुर झिरका में रहा करता तो राजस्थान हरियाणा का बॉर्डर का एरिया है। मैं वहाँ मैं खुद देखा अपने आँखों से टाटा चार सौ सात में शराब में कैसे आती थी, कैसे क्या कैसे उनका हरियाणा में घुसती थी, कैसे लाई जाती थी, मुझे सब पता है, पूरी प्रोसेस पता है। तो खैर उस मोनिका जैन ने मुझे ये कहा जी कि एक बार उसको जो है ना बड़ी वो थी कि भाई शराबबंदी हरियाणा में बंद हो जाएगी तो बड़े अच्छे, हरियाणा बहुत अच्छा सुधर जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। मैंने कहा कुछ ना होना इन बातों से, पर चलो कोई बात नहीं। उसने कहा मुझे एक बात कही कि जी बारहवीं की किताब मैंने साइंस, बारहवीं साइंस साइड की किताब में शराबबंदी सॉरी शराब बनाने की प्रक्रिया पढ़ाई जाती है बारहवीं के बच्चों को। मैंने कहा बारहवीं के बच्चों को साइंस शराब बनाने की प्रक्रिया सिखा पढ़ाने की क्या ज़रूरत है। फिर मैंने एक साइंस के मास्टर से पूछा, उनका नाम था जैदी साहब थे वो, जैदी साहब, उनसे मैंने पूछा कि क्या जी, पूरा नाम याद नहीं आ रहा, जैदी साहब बोलते थे उनको। मैंने उनसे पूछा कि जी ये, ये बारहवीं की साइंस के मास्टर थे, मैंने कहा बारहवीं किताब में मैंने सुना शराब बनाने की प्रक्रिया पढ़ाई जाती, क्या सच है कि झूठ है जी? उन्होंने कहा भाई ये तो सच है, सच है, सी बी एस ई किताबें हैं वो, और एक हरियाणा बोर्ड में पढ़ाई जाती है। मैंने कहा तो हरियाणा बोर्ड की किताबें क्यों नहीं पढ़ाते? बोले भाई किताब वही लग, लगा रखी है, वही किताबें लगा रखी है, सी बी एस ई की किताबें हैं वो, और हरियाणा बोर्ड में पढ़ाई जाती है। मैं कहा तो उनको हटा देना चाहिए फिर। तीन चार दो तीन साल हो गए हरियाणा में शराबबंदी हुए, हटा देनी चाहिए वो चीज़ें। तो वो बोला भाई फिर मैंने खुद उन्होंने कहा ठीक है, वो ध्यान नहीं दिया, वो भी चले गए, मैं भी तो ठीक है जी, राम राम करके आ गया वापस, दुआ सलाम करके। उसके बाद मैंने पत्र लिखा मुख्यमंत्री, उस समय तत्कालीन मुख्यमंत्री बंसीलाल जी थे, जो सख्त प्रशासक थे, बहुत अच्छे नेता थे, दुनिया के सबसे बड़े नेता, मैं तो कहता हूँ दुनिया के सबसे बड़े नेता, सबसे महान, इतना महान कोई पैदा ही ना हुआ आज तक हरियाणा में, इतने बड़े महान नेता थे। और उनको मैंने पत्र लिखा कि जी बारहवीं की किताब में, साइंस की किताब में शराबबंदी, शराब बनाने की प्रक्रिया पढ़ाई जाती है जी, इसको आप रुक हटाइए। रुको, बारहवीं के बच्चे को शराब बनाने की प्रक्रिया बताने की क्या ज़रूरत है, मेरे समझ से बाहर है, क्योंकि चाणक्य ने लिखा है कि भाई योग्य को विद्या देनी चाहिए, जो जिसके योग्य हो उसको विद्या। हाँ, कोई रिसर्च कर रहा है उसको आप पढ़ा दो, भाई ये शराब बनाने की प्रक्रिया ये है, विद्वान है, M A M S C कर रहा है उसको आप बता दो, या कोई रिसर्च करने जा रहा है शराब क्षेत्र में उसको कोर्स करा दो। बारहवीं के बच्चे को शराब बनाओ, अफीम बनाओ और हशीश बनाओ, ये बनाओ, ये सब प्रक्रियाओं की क्या ज़रूरत है? तो उसमें और तो बाकी पता नहीं मुझे शराब का, लेकिन प्रक्रिया के बारे में मुझे किसी ने बताया था। मैंने पत्र लिखा मुख्यमंत्री कार्यालय को। आज भी अगर अगर मुख्यमंत्री कार्यालय जैसा कि कहते हैं सब कि भाई सख्त प्रशासक थे, बहुत योग्य मुख्यमंत्री थे, तो वो पत्र होना चाहिए ना। तो मेरे पास कोई जवाब आया ना, वो जब सेशन बदला पढ़ाई का नेक्स्ट ईयर शुरू हुआ तो वो किताब वही की वही रही ना, उस पर कोई एक कदम नहीं चले। तो भाई ये सख्त प्रक्रिया है, ये सख्त प्रशासक के काम है। अच्छा जी, चलो इसके बाद शराबबंदी के बारे में मैं सीताराम सिंगला जी थे, वो गुड़गांव में रहते थे उस समय, मैं मेवात में रहता था, फिरोजपुर झिरका पर। वो जब यहाँ सरकार बनी थी तो वो जयकमपुरा आर्य समाज में आए थे। आज भी पुराने लोगों को याद होगा, रिकॉर्ड में भी होगा अगर, क्योंकि उनके साथ एक गवर्नर भी आए थे उस टाइम, वो चेयरमैन वगैरह कुछ बन गए थे उस टाइम, ये रिकॉर्ड में होगा क्योंकि उनके साथ एक गवर्नर था, तो ज़रूर वो आए होंगे तो दर्ज होगा, गुड़गांव में आए थे। तो मेरे से मिले तो बड़ी अच्छी अच्छी बात हुई। और उसके बाद भाई चलो जी, उसके कुछ दिन बाद हाँ ये घटना जब मैंने जाना, जब मैंने कहा कि जी फिरोजपुर झिरका के पास में टाटा चार सौ सातों में शराब भर भर के आती हैं, एक टाटा चार सौ सात पलट गई थी, तो मुझे पता लग गया था कि शराब आती है इसमें। मैंने उनको कहा कि जी ये, ये शराब रुकवाओ। सर आप ना सीएम को बताओ, आपको काफ़ी जानते हैं लोग, आप आगे बताओ, यहाँ से दस तस्करी होती है, राजस्थान से ना तस्करी होती है हरियाणा में शराब की। उन्होंने दो शब्दों का भाई यो ना सुन, भाई शराब पे बंसल कुछ ना सुनता। उन्होंने पर ये कहा था कि भाई शराब पे यो कुछ ना सुनता, और कोई बात पता। इसके बाद फिर और दूसरी बात छेड़ दी, ठीक है भाई तुम ना सुनता, इतने बड़े आदमी सब ज़बरदस्ती की ना जा सकती। हालांकि वो बहुत अच्छे आदमी थे सीताराम सिंगला जी, और मुझे तो खैर बहुत, मेरी तो बहुत इज्जत करते थे। बाद में मैं बनारसी लाल गुप्ता जी से भी मिला। मैं बनारसी लाल गुप्ता जी नहीं नहीं जिसको बंस जिसको देवी लाल जी ने उप मुख्यमंत्री चौटाला के टाइम उप मुख्यमंत्री थे, बनारसी लाल गुप्ता ही थे, हाँ। और आ, मैं इंद्रप्रस्थ गुरुकुल में फरीदाबाद में अध्यापक था और ये स्वागत अधिकारी था, स्वागत अधिकारी के पद पे था। उसके बाद मैं स्वागत स्वागत समिति का अध्यक्ष भी रहा और वहाँ पर वो भी आते थे, एक शेर सिंह, प्रोफेसर शेर सिंह भी आते थे। और ये दोनों लोगों के साथ में खूब बैठा, खूब मिला। सारी सच्चाई मुझे राजनीति की पता है, बंसीलाल जी की पता है और चौटाला साहब की उन्होंने बहुत किस्से बताते थे वो, मैं किस्से आप कहेंगे मैं बता दूंगा। देवीलाल जी के बहुत किस्से बताते थे वो। और भजन लाल का तो खैर मैंने देख ही रखा था सारा राज, तो भजन लाल की तो बात ही क्या। और उससे पहले के बहुत किस्से बताते थे, बहुत किस्से उन्होंने सुनाए मुझे। आर्य समाज का क्या इतिहास रहा, हिंदी आंदोलन क्या रहा, और आ, इसमें चंडीगढ़ का जो है, चंडीगढ़ का हरियाणा और पंजाब का क्या जगह, पूरी डिटेल बहुत किस्से वो सुनाते थे। इनके तो आ, क्या नाम, ये जो प्रोफेसर साहब थे शेर सिंह जी, इनके साथ तो मैं बहुत घूमा भी, गाड़ी में उनके अक्सर जाया करता था। दिल्ली आते थे या कभी उधर जाते थे, आगरा घूमने जाते थे, वो वो भी थोड़े काफ़ी कमज़ोर हो गए थे, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत घूमते थे। हमारे गुरु जी थे भगत मंगतूराम जी, वो भी जाया करते थे। अच्छा, तो इनके साथ में कितनी बार मिला मुझे बहुत सच्चाई पता। अच्छा, दूसरी बात, ये दो घटनाएं हो गई। ये दो दो घटनाओं से पता लगता है कि भाई उस दौर में हरियाणा के अंदर शराबबंदी फेल नहीं हुई थी, इसको जानबूझ करके फेल किया गया था। और फेल करने वाले कौन हैं, ये दर्शक लोग, आप लोग कमेंट में बताएं, आप लोग जानते हैं, क्योंकि जनता कभी सच नहीं बोलती। धार्मिक किताबों में एक वाक्य है कि जनता गलत बात पे कभी सहमत नहीं होगी।
गलत बात पर कभी सहमत नहीं होगी, कोई ना कोई ज़रूर सच्चाई बोल देगा, कोई ना कोई ज़रूर उसका विरोध करेगा, जैसे भगत सिंह ने किया, जैसे बिस्मिल ने किया, बहुत से लोगों ने किया, हरियाणा के बहुत बहुत से लोग थे, हरियाणा बहुत से वो थे, क्योंकि ये जो है इसलिए मैंने वीडियो बनाया था क्योंकि सच्चाई जो है ना, सच बोलना बड़ा कठिन है इस दुनिया में। तो भाई धर्मेंद्र कुमारी जी, अगर आप रिसर्च करिए या ये कहिए भाई और कोई जानकारी मुझे बताओ तो हम बताएंगे, लेकिन आप ये कह दो कि हरियाणा में शराबबंदी फेल हो गई थी, तो ये वाक्य बिल्कुल गलत है, क्योंकि फेल नहीं हुई, उसको फेल किया गया था, उसके पीछे कुछ लोग थे। ये बात मुझे प्रोफेसर साहब ने बताई थी कि कुछ लोग थे, जानबूझ के फेल किया गया था इसको, इसका कोई हिडन एजेंडा था। बाकी भाई हरियाणा के सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपके अपने चैनल पे। फिर कभी कोई बताओगे तो मैं कोई किस्सा सुना दूंगा, कोई बात बता दूंगा। धन्यवाद।